जंगल में दो आम के पेड़ थे, एक बड़ा और दूसरा छोटा पेड़ था। वो पेड़ दादा और पोता थे। बड़ा पेड़ कई दिनों से बहुत प्यासा था, वो प्यास से मर रहा था।
कोई बचा ले मेरे दादाजी को, कोई मरने से बचा ले, कोई मेरे दादाजी को पानी ला दे। छोटे पेड़ चुप कर जाओ, मैं तुम्हारे दादा के आम तोड़कर खा लूं और बाद में पानी ला दूंगा।
तोता दादा पेड़ से आम तोड़कर खाता है और कुछ आम अपनी चोंच में लेकर चला जाता है।
दादाजी, तोते ने मुझसे वादा किया है, वो आपके लिए पानी जरूर लाएगा। बेटा, तुम अभी छोटे हो, तुम क्या जानो कितने झूठे वादे करते हैं ये पक्षी। सब झूठे हैं, कोई नहीं आएगा पानी लेकर।
शाम हो जाती है। छोटा पोता आम का पेड़ तोते की राह देखता रहता है। आज रात फिर से दादा पेड़ को बिना पानी पिए ही गुजारनी पड़ती है।
बेटा, मुझे डर है जब तुम बड़े हो जाओगे और तुम पर भी आम लगेंगे तो ये पक्षी तुम्हारे साथ भी ऐसा ही करेंगे। दादा, मैं जवान हूँ, मुझे पानी ना भी मिले तो मेरा काम चल जाता है, मुझे बस आपकी चिंता है।
अगले दिन दोपहर के बाद एक कौवा और कौवी वहाँ आते हैं। पोता पेड़ उन कौवों से कहता है,
कौवे कौवे मेरे दादा को बचा ले, मेरे दादा पेड़ को बहुत प्यास लगी हुई है, मेरे दादाजी के लिए पानी ला दे।
अच्छा अच्छा, पहले हम आम तो खा लें, फिर ला देंगे बुढ़े दादाजी को पानी।
और पोते पेड़, तुम्हारे आम कब लगेंगे? मैं कई दिनों से इंतजार कर रहा हूँ। मैं अभी छोटा हूँ, इसलिए मेरे आम दो साल बाद लगेंगे। आप मेरे दादा को बचा लें, मेरे दादाजी आपको ऐसे ही मीठे आम देते रहेंगे।
कौवे जी भरकर आम खाते हैं, अपना पेट भरते हैं और दादा पेड़ से कहते हैं, दादा पेड़ जी, सादा पानी पियोगे या शरबत या फिर लाल शरबत पसंद करोगे?
कौवो, आप मेरे लिए नदी से पानी ला दो, मेरे लिए यही काफी है। अगर आप मुझे थोड़ा लाल शरबत ला दो, बहुत कृपया होगी आप दोनों की।
<laughs> ला दूंगी ला दूंगी, बस तुम हमारा इंतजार करना। कौवा और कौवी चले जाते हैं।
दादाजी दादाजी, मुझे लग रहा है ये कौवे हमारे लिए पानी जरूर लाएंगे। बेटा, पिछले महीने भी ये कौवे मेरे पास आए थे, तब तुम सोए हुए थे और मुझसे पानी लाने का वादा करके चले गए थे।
ये सुनकर पोता पेड़ बहुत निराश हो जाता है।
शाम हो जाती है, मगर कौवे तो झूठे वादे करके गए थे।
गोरी गोरी लाल शरबत। <laughs> वो पेड़ वो पेड़ लाल शरबत का इंतजार कर रहे होंगे।
अपना काम हमसे होता नहीं और हम उन्हें लाल शरबत कैसे पिलाएं, बुढ़ा पेड़ कहीं का। दो दिन बाद वो बड़ा दादा पेड़ मरने ही वाला था कि वहाँ चिड़िया आ जाती है।
चिड़िया, माफ करना, अब मेरे आम खत्म हो गए हैं, मगर मगर मैं बहुत प्यासा हूँ, कोई मुझे पानी पिला दे।
बूढ़े पेड़ जी, मेरे पास कोई मटका तो नहीं है, मगर मैं कोशिश करती हूँ पानी लाने की।
चिड़िया, आप मेरे पत्ते तोड़कर इनमें पानी ले आए, मेरे दादाजी को पानी जरूर ला कर देना। सब झूठे वादे करते हैं, मगर आप ऐसा ना करना।
नहीं नहीं छोटे पेड़, मैं लाऊंगी, मैं पानी जरूर लाऊंगी। चिड़िया वहाँ से चली जाती है। चिड़िया इंसानों की बस्ती में जाती है और किसान से कहती है, किसान किसान, मेरे जंगल में दो पेड़ बहुत प्यासे हैं, वो प्यासे मर जाएंगे, आप उन्हें पानी दे दें।
आम के पेड़? मैं तो कब से आम के पेड़ की तलाश में था। मैं उसे पानी भी दूंगा और मुनाफा भी लूंगा उस आम के पेड़ से।
किसान जाता है और नदी से पानी भर भर कर आम के दोनों पेड़ों दादा पोता को पिलाता है। पेड़ बहुत खुश हो जाते हैं।
चिड़िया, तुमने हमारी जान बचाई।
ये काम तो मेरे किसान दोस्त ने किया है।
चिड़िया, मैं इन पेड़ों के गिर्द बाड़ कर देता हूँ ताकि कोई पक्षी इनके आम ना खाए, और मैं इन पेड़ों की अच्छे से रक्षा करूँगा।
फिर वो किसान पेड़ों के गिर्द बाड़ कर देता है और सुबह शाम उन्हें पानी देता है। आम फिर से लग जाते हैं। इस बार तो पोते पेड़ पर भी पके हुए आम लगे हुए थे, मगर कोई कौवा, कोई कौवी या फिर तोता वो आम नहीं खा सकता था, क्योंकि किसान वहाँ डंडा लेकर बैठा हुआ था। एक चिड़िया ही वो रसीले आम खा सकती थी, क्योंकि चिड़िया ने दादा पेड़ की जान बचाई थी। चिड़िया के घर के पास पेड़ के नीचे एक छोटा सा पौधा अभी कुछ दिनों पहले ही बीज से बाहर निकला था। छोटी चिड़िया की बेटी गुड़िया घर जाते हुए उस छोटे से पौधे को देखकर वहां आ जाती है। ये कोई खरबूजे की बेल होगी या फिर करेले की, ऐसा भी तो हो सकता है ये बेल खीरे की हो। जो भी होगा मैं इस बेल को पानी दूंगी और इस बेल से फायदा लूंगी। फिर उस दिन के बाद गुड़िया हर रोज नदी पर जाती और अपनी उस बेल को पानी ला कर देती। समय गुजरता गया और वो बेल भरती गई। अब तो वो बेल गुड़िया के घर की छत तक पहुंच गई थी। मम्मा, मैं नदी पर जा रही हूँ, अब मेरी इस बेल को पानी की ज्यादा जरूरत है। गुड़िया बेटी, ना जाने इस बेल पर कोई काम की चीज लगेगी भी या नहीं। देखो तो कैसे बड़ी होकर खिड़की तक पहुंच गई है ये बेल। फिर एक दिन जब गुड़िया सोकर उठती है तो खिड़की से बाहर उसे उस बेल पर एक छोटा सा खीरा लगा हुआ दिखाई देता है। गुड़िया शोर मचाती है, मम्मा मम्मा उठें, देखें मम्मा मेरी बेल पर क्या लगा है।
गुड़िया बेटी, ये तो खीरे की बेल है, आओ पास जाकर देखते हैं। फिर वो माँ बेटी घर से बाहर उस बेल के पास चली जाती हैं। गुड़िया बेटी, अब इस बेल पर जितने भी फूल लगे हैं कुछ ही दिनों में उनसे खीरे बन जाएंगे। उड़ती हुई गोरी कौवी वहाँ आ जाती है। अरे अरे, मैं कब से ढूंढ रही हूँ, खीरा तो मेरे घर के पास ही है। चिड़िया, आज तो कोई सब्जी वाला नहीं आया, कालू खीरा मांग रहा है, ये छोटा सा खीरा तुम मुझे दे दो। नहीं नहीं, अभी तो ये बहुत छोटा सा है और वैसे भी पहला खीरा ही तो लगा है मेरी बेल पर। गोरी बहन, गुड़िया हर रोज इस बेल को उठ उठ कर देखती है। अभी तो एक खीरा लगा है इस बेल पर, जब ज्यादा लगेंगे तो फिर आप ले जाना। बातें तो ऐसे कर रही हो माँ बेटी जैसे इस बेल पर सोने के खीरे लगे हुए हैं। हम्म, मैं कहीं और से ले लेती हूँ। गुस्से में गोरी कौवी वहाँ से चली जाती है। बेल पर लगे हुए खीरे का रंग आहिस्ता आहिस्ता बदलना शुरू होता है और वो सोने के खीरे में बदल जाता है। मम्मा, ये क्या हुआ? अभी अभी तो ये खीरा सब्जी जैसा था और अब इसका रंग क्यों बदल गया है? गुड़िया बेटी, ये तो सोने का खीरा बन गया है। इसका मतलब ये कोई साधारण बेल नहीं है, ये जादुई खीरे की बेल है। फिर मम्मा चिड़िया कहती है, ये कोई सेब की बेल थोड़ी है। और वो सोने का खीरा सेब में बदल जाता है। ये कोई अनार की बेल थोड़ी है। और वो सेब अनार में बदल जाता है। जो कहेंगे इस बेल के फल वैसे ही होंगे, है ना मम्मा? वो माँ बेटी बहुत खुश होती हैं। मम्मा, मुझे बहुत भूख लगी है, ये अनार हम तोड़कर खा लेते हैं। फिर वो माँ बेटी वो एक अनार तोड़कर खा लेती हैं। दूसरे दिन जब गुड़िया उठती है तो उस बेल पर दो खीरे लगे हुए थे। गुड़िया अपनी मम्मा को आवाज देती है, मम्मा मम्मा जल्दी आए, देखें आज बेल पर दो खीरे लगे हैं। गुड़िया की मम्मा भी वहाँ आ जाती है। गुड़िया बेटी, एक खीरा हम तोड़कर खा लेते हैं और एक खीरे को सोने के खीरे में बदल लेते हैं। फिर गुड़िया की मम्मा एक खीरा तोड़ती है। वो माँ बेटी ताज़ा ताज़ा खीरा खा लेती हैं, जिससे उनका पेट भर जाता है। ये कोई सोने के खीरे की बेल थोड़ी है। देखते ही देखते दूसरा खीरा सोने के खीरे में बदल जाता है। गुड़िया बेटी, अब तो हमारे दिन बदल गए, तुम्हारी जादुई खीरे की बेल ने हमें अमीर बना दिया। वो माँ बेटी वो खीरा लेकर सुनार के पास जाती हैं और उसे बेचकर ढेर सारे पैसे ले लेती हैं। एक दिन तोता रोता हुआ चिड़िया के पास आता है।
चिड़िया चिड़िया, मैं बहुत गरीब हूँ, मेरे पास ना घर है और ना ही कुछ खाने को।
तोते भैया, आप चिंता ना करें, मैं अभी आपको एक सोने का खीरा देती हूँ, उसे बेचकर आप अपनी जिंदगी सुकून से गुजार सकते हैं। फिर मम्मा चिड़िया अपनी जादुई बेल से एक सोने का खीरा तोड़कर तोते को दे देती है। तोता वो सोने का खीरा देखकर बहुत खुश होता है और वो सोने का खीरा लेकर वहाँ से चला जाता है। चिड़िया ने कुछ ही दिनों में अपना घर भी नया बना लिया था और वो आने वाले हर गरीब पक्षी की मदद करने लगी थी। चिड़िया चिड़िया, क्या बात है, तेरे हाथ कौन सा खजाना लग गया है, इतने पैसे कहाँ से आए तेरे पास? आंटी, हमारे पास कुछ भी नहीं है, एक खीरे की बेल ही तो है, सोने के खीरे की बेल थोड़ी है। फिर गोरी के देखते ही देखते सारे खीरे सोने के बन जाते हैं। ये देखकर गोरी हैरान हो जाती है। गोरी आंटी, ये सब आपकी वजह से ही हुआ है। अगर आप उस दिन ये ना कहती कि ये सोने के खीरे थोड़ी हैं तो हमें पता ही ना चलता कि हमारी ये बेल करिश्माती सोने के खीरे की बेल है। फिर वो माँ बेटी हंसने लगती हैं। चिड़िया चिड़िया, एक सोने का खीरा मुझे भी दे दो प्लीज चिड़िया। फिर चिड़िया गोरी कौवी को एक सोने का खीरा दे देती है, जिसे लेकर गोरी खुशी खुशी घर चली जाती है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्यवाद।